हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और ये प्यारे बच्चों जो वीडियो है यूपी बोर्ड के बच्चों के लिए है। यूपी बोर्ड के बच्चों के लिए जो स्पेशल वीडियो बना रहा हूँ, जो आपका 11 अप्रैल का पेपर है। और बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया था, है ना, कि सर केमिस्ट्री की तैयारी कराइए जो भी हो सके। तो यहाँ पर देखिए मैं मोस्ट क्वेश्चन ही सॉल्व कराऊंगा। जैसे आज का क्वेश्चन देखिए, ब्राउनी गति किसे कहते हैं, इसका कारण क्या, उदाहरण से समझाइए। और भी क्वेश्चन यहाँ पर मैं कंप्लीट कराऊंगा, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा प्यारे बच्चों। और जितना भी हो सकता है मैं आपको अच्छे क्वेश्चन लाऊंगा यहाँ पर और सीधे सॉल्यूशन सहित कराऊंगा। हो सकता है क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ब्राउनी गति है क्या? जैसे प्यारे बच्चों आप लोग कभी अपने घर में एक छोटा सा छिद्र देखें अंधेला में, और सूर्य की किरण वहां से आ रही होती है, तो कण जो होते हैं टेढ़े मेढ़े गति करते हुए नजर आते हैं। या कि आपके कमरे में ही अंधेला हो और आप एक टार्च जला दो प्यारे बच्चों, टार्च जिसको बोलते हैं, मोबाइल का मतलब आप टार्च ही जला दो, तो जब धूल कण होते हैं तो वो टेढ़े मेढ़े रूप से अनियमित रूप से गति करते हुए नजर आते हैं। तो जिस प्रभाव के कारण जो कण है टेढ़े मेढ़े रूप से अनियमित रूप से गति करते हैं उसे कहते हैं ब्राउनी गति। सिंपल है। अब इसे सर्वप्रथम रॉबर्ट ब्राउन ने 1827 में देखा था। अब देखो ब्राउनी गति का नाम ब्राउनी गति ही क्यों पड़ा? क्योंकि मेरे बच्चों ब्राउन ने, रॉबर्ट ब्राउन ने कणों की गति को है ना स्पष्ट किया, इस कारण से ब्राउन के नाम पर ब्राउनी गति दे दिया गया। सिंपल है। तो जब कभी या कोलाइडी विलयन की बात करें हम, जैसे आपका कोलाइडी विलयन है, कोलाइडी विलयन में प्यारे बच्चों छोटे छोटे कण तो होंगे, तो जब हम सूक्ष्मदर्शी से कोलाइडी विलयन को देखते हैं तो उसमें जो कण है वो टेढ़े मेढ़े गति करते हुए नजर आते हैं, दिशाओं में दिखाई देते हैं। इसका अध्ययन सबसे पहले किसने किया? रॉबर्ट ब्राउन ने किया था अठारह सौ सत्ताईस में, इसलिए इसे ब्राउनी गति कहते हैं। ठीक है, बस यही सिंपल है आपका क्या, ब्राउनी गति। तो डायग्राम आपको इतना बना लेना है। यहाँ पर देखो कि कोलाइडी विलयन का अतिसूक्ष्मदर्शी से निरीक्षण करने पर यह ज्ञात होता है कि कोलाइडी कण सदैव टेढ़े मेढ़े तरीके से सभी दिशाओं में गति करते रहते हैं। इस प्रकार की गति को सबसे पहले रॉबर्ट ब्राउन ने सन अठारह सौ सत्ताईस में देखा था, इसलिए इसे ब्राउनी गति कहते हैं। बीनर ने भी अपना परिभाषा दिया था कि वह गति जो कोलाइडी कण के परिक्षेपण माध्यम के अणुओं के साथ असमान रूप से टकराने से उत्पन्न होते हैं, मतलब जो अणु है इधर उधर टकराने से उत्पन्न होते हैं, अनियमित गति करते रहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, ब्राउनी गति। जैसे जैसे कणों का आकार बढ़ता जाता है गति कम होती जाती है और निलंबन में पूर्णतः समाप्त हो जाता है। आपको अपने भाषा में लिखना, तीन अंक का क्वेश्चन आ सकता है यहाँ से। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने आपको समझाया था कि ब्राउनी गति के कारण रोशनदान से आते हुए प्रकाश मार्ग में धूल के कण तैरते हुए दिखाई देते हैं। ठीक है, जैसे जल में थोड़ा सा लाइकोपोडियम पाउडर डालने पर उसके कण इधर उधर घूमते हुए नजर आते हैं। ये आपका ब्राउनी गति का उदाहरण है, सबसे बेस्ट ब्राउनी गति। कुल मिलाकर के यदि आपसे देखिए क्वेश्चन क्या होता है प्यारे बच्चों, आपके पास आ जाता है ब्राउनी गति, आप अब इसको क्या है अपने मन से लिखना चाहते हो, तो फिर आपको अपने मन से लिखना है लेकिन थोड़ा समझना है। अब आप यदि समझ गए कि हाँ कणों का टेढ़ा मेढ़ा गति ब्राउनी गति कहलाता है। अब देखो इधर आप थोड़ा बहुत चित्र बना दिए और इसका खोज बता दिए कि इसको सन अठारह सौ सत्ताईस में रॉबर्ट ब्राउन ने बताया था कि हम यदि सूक्ष्मदर्शी से कोलाइडी विलयन को देखें तो उसके जो कण हैं टेढ़े मेढ़े नजर आते हैं, इन, इस प्रकार के प्रभाव को हम क्या बोलते हैं? ब्राउनी गति। इस प्रकार की कणों की गति को हम क्या बोलते हैं? ब्राउनी गति कहते हैं। ओके, देखो फटाफट स्क्रीनशॉट ले सकते हो और आपको समझना है। नोट्स बनाने के यहाँ पर आपके पास टाइम नहीं है, मैंने तो आपको पहले भी नोट्स दे रखे हैं। बहुत सारे बच्चे मुझसे परचेस भी किए हैं, हंड्रेड रुपए में ऑल चैप्टर के नोट्स मिल जाते हैं हमारे माध्यम से। आपकी विधिवत तैयारी करना है तो हंड्रेड रुपए मात्र लगाओ, पूरे कंप्लीट नोट्स पा सकते हो। तो ये आपका पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है, आप इसे अच्छे से तैयार कर सकते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है प्यारे बच्चों, टिंडल प्रभाव किसे कहते हैं? टिंडल प्रभाव है क्या, इस पर टिप्पणी लिखने को आता है। जैसे देखिएगा, ये आपका प्यारे बच्चों एक विलयन दिखाई दे रहा है, इस विलयन में हम प्रकाश किरण डालते हैं, ये विलयन है आपका, इसमें से हम किसी भी माध्यम से एक प्रकाश किरण डालते हैं, तो जब प्रकाश किरण जा, जाता है प्यारे बच्चों तो इसमें टिंडल, मतलब टिंडल नुमा एक शंकुनुमा एक टिंडल दिखाई देता है, जिसे हम टिंडल प्रभाव कहते हैं। सिंपल है, जब प्रकाश किरण को किसी भी कोलाइडी विलयन में से गुजारा जाता है तो कोलाइडी विलयन से प्रकाश प्रकाश किरणें जो होती हैं टकराती हैं और चमकदार एक आकृति, शंकुनुमा एक आकृति बनती है, इसे हम टिंडल शंकु कहते हैं और इस प्रभाव को टिंडल प्रभाव कहते हैं। बिल्कुल सिंपल है। देखिए, यदि प्रकाश पुंज को कोलाइडी विलयन में से गुजारा जाए, कहां से गुजारा जाए? कोलाइडी विलयन विलयन में से गुजारा जाए तो प्रकाश मार्ग एक चमकते हुए शंकु के रूप में दिखाई देता है, एक शंकुनुमा आकृति बनती है। इसमें कैसी बनती है? शंकुनुमा आकृति बन जाती है, ये शंकुनुमा आकृति बन जाती है। ठीक है, इसका अध्ययन सबसे पहले टिंडल ने किया था, इसे टिंडल प्रभाव कहते हैं। चमकीले शंकु को टिंडल शंकु कहते हैं। टिंडल ने बताया था कि कोलाइडी कण प्रकाश को बिखेर देते हैं, जिसके कारण चमकने लगते हैं। प्रकाश का यह प्रकीर्णन साधारण प्रकीर्णन से भिन्न होता है। वास्तविक विलयन के कण अति सूक्ष्म आकार के कारण प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं करते। आगे आपको लिखने की जरूरत ही नहीं है, इतना लंबा चौड़ा मैं आपको बता रहा हूं ना, बिल्कुल आप चिंता ना करें। जैसे ही हम प्रकाश पुंज को किसी कोलाइडी विलयन में से गुजारते हैं तो जो आपका कोलाइडी विलयन का कण होता है प्रकाश की किरणों को फैला देता है और एक टिंडल जो आपका एक शंकु बनता है जिसे टिंडल शंकु कहते हैं, चमकदार एक छोटा सा आकृति बनता है शंकुनुमा, जिसे टिंडल शंकु कहते हैं, और इस प्रभाव को टिंडल प्रभाव कहते हैं क्योंकि इसकी सबसे पहले पुष्टि कितने किसने किया था या इसका अध्ययन किसने किया था प्यारे बच्चों? टिंडल ने किया था, इस कारण से इसे हम टिंडल प्रभाव कहते हैं। बस सिंपल है, आप लोग मैं जिन्हें जितना बताया उतना आप स्क्रीनशॉट ले लो। ये डायग्राम आपको बनाना पड़ेगा, डायग्राम का आपका एक नंबर बन जाता है। ठीक है, तो जब भी किसी भी प्रकाश पुंज को कोलाइडी विलयन से हम गुजारते हैं प्यारे बच्चों, तो कोलाइडी विलयन के कण से जो है कण क्या हो जाते हैं, प्रकाश को बिखेर देते हैं और चमकदार एक आकृति बनती है जो शंकुनुमा होती है, जिसे टिंडल शंकु कहते हैं। इसका अध्ययन सर्वप्रथम टिंडल ने किया था या टिंडल ने पुष्ट किया था, इसलिए इसे टिंडल प्रभाव कहा जाता है। जितना मैं समझाता हूं उतना लिख लो, काफी है। जितना मैं समझाता हूं उतना यदि आप लिख लो काफी है। ये आपका टिंडल प्रभाव कंप्लीट हुआ हुआ समझ में आया? जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूं सिलेक्टेड क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है। फटाफट आपको तैयार कर लेना प्यारे बच्चों, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना। और जिस चैप्टर से आप कहोगे, डिमांड करोगे, वहां से मैं आपके लिए वीडियो लाऊंगा, बिल्कुल आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, दूध में खटाई डालने पर वह फट जाता है क्यों? क्या कारण होता है कि दूध में खटाई डालने से फट जाता है? देखो, दूध बसा का जल में पायस होता है, जिसमें एल्बुमिन तथा केसिन पायसी कारक होता है। जब इसमें खटाई मिलाई जाती है तो इसका स्कंदन हो जाता है और थक्का जम जाता है। इस प्रकार दूध में खटाई डालने से क्या हो जाता है? फट जाता है। इस जो पायस का आपका पूरा टॉपिक हट चुका है यूपी बोर्ड में, तो पायस से क्वेश्चन हो सकता ना है, लेकिन ये क्वेश्चन सेलेक्टेड क्वेश्चन है कि दूध में खटाई डालने से फट जाता है, क्या कारण बताओ, तो पायस टॉपिक हटा है, इससे संबंधित क्वेश्चन आ सकते हैं। तो दूध में क्या होता है? पसा, दूध में बसा, दूध एक प्रकार का पायस है प्यारे बच्चों, दूध में बसा होता है, जल में यानी बसा किसमें मिला होता है? जल में मिला होता है, तो एक प्रकार का, एक प्रकार का पायस बन जाता है, जिसमें एल्बुमिन तथा केसिन पायसी कारक होता है। जब इसमें खटाई मिलाई जाती है तो स्कंदन हो जाता है, स्कंदन का मतलब फाड़ देना है ना, सिंपल है, थक्का जम जाता है। इस प्रकार से दूध में खटाई डालने से वो फट जाता है। जल को साफ करने के लिए फिटकरी मिलाते हैं क्यों? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो, जल को साफ करने में फिटकरी मिलाते हैं क्यों? देखो, अशुद्ध जल होता है, आप लोगों ने देखा होगा अशुद्ध जल। अशुद्ध जल में सबसे ज्यादा क्या होता है प्यारे बच्चों? धूल कण होते हैं, छोटे छोटे धूल कण होते हैं, जिसमें निगेटिव चार्ज होता है, जिसमें निगेटिव चार्ज होता है। और जैसे ही फिटकरी मिलाते हैं तो फिटकरी से मिलता है एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव, वो निगेटिव को उदासीन कर देता है। और जैसे निगेटिव उदासीन हो जाता है, मतलब एक प्रकार से जो कण है वो उदासीन हो गए, तो वो गति करना बंद कर देते हैं, तो कण बैठ जाता है तली पे और पानी शुद्ध हो जाता है। बस यही है और कुछ भी नहीं है, सिंपल है। जल को साफ करने के लिए फिटकरी मिलाते हैं क्यों? क्योंकि प्यारे बच्चों, जल में होता है धूल कण, छोटे छोटे कण, डस्ट होते हैं जिनमें होता है निगेटिव चार्ज। जब उसमें हम फिटकरी मिलाते हैं तो फिटकरी से मिलता है एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव। एल्यूमिनियम जो थ्री पॉजिटिव होता है प्यारे बच्चों, वो क्या करता है? वो आवेश को नष्ट करता है, ऋणावेश को नष्ट करता है। तो जो आपका कण होता है वो उदासीन हो जाता है और उदासीन होने के कारण उसका गति कम हो जाता है और पानी के तली पर बैठ जाता है, इस कारण से पानी शुद्ध हो जाता है। ज्यादा हमारे पास समय नहीं है, शॉर्टकट में हम यहाँ पर समझाएंगे आपको। जहां नदी अपनी पानी समुद्र में मिलाती है वहां डेल्टा बन जाता है, यही कारण है प्यारे बच्चों। देखो, नदी बह रहा होता है, जैसे प्यारे बच्चों यहाँ पे मैं आपको बताता हूं थोड़ा सा डायग्राम के माध्यम से। ये आपका मान लो समुंदर है, समुंदर है, ठीक है, यहां से नदी का पानी आ रहा है ना, इसमें होता है प्यारे बच्चों बहुत सारे लवण होते हैं और लवण में आपका कैल्शियम पॉजिटिव होता है, एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव, यहाँ पर बहुत सारे पॉजिटिव उपस्थित होते हैं। यहाँ से जो कण आता है वो निगेटिव चार्ज लिया हुआ आता है, जैसे इसके मुहाने पर मिला, जैसे इसके मुहाने पर मिला, इधर का पॉजिटिव इधर का निगेटिव, एक दूसरे को उदासीन कर दिए, तो जो कण है वो उदासीन हो जाता है। और जब कण उदासीन हो जाता है तो यहीं पे बैठ जाता है। इस कारण से यहाँ पर जब छोटे छोटे कण एकत्रित होते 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 बहुत लंबे ढेर बना लेते हैं प्यारे बच्चों, तो आपका बन जाता है क्या? डेल्टा बन जाता है। और कुछ नहीं है इसमें फैक्ट, बस यही है, ठीक है। देख लो जरा, नदियों के जल में मिट्टी तथा रेत के ऋणावेशित कोलाइडी कण पाए जाते हैं।
मतलब जो नदियों का पानी जाता है उसमें छोटे छोटे कण आपको पता ही है मिले रहते हैं, रेत के कण रहते हैं, और मैंने बताया ना पानी के साथ जो कण होंगे वो ऋणावेशित होते हैं। जब नदी का जल समुद्र, समुद्र में मिल जाता है तो समुद्र के जल में जो लवण पाया जाता है प्यारे बच्चों, और ये लवण में अनेक प्रकार की स्कंदन की क्रिया के फलस्वरूप इसमें पॉजिटिव चीज होता है, और पॉजिटिव जो है कण को उदासीन कर देता है। कुल मिलाकर के जो लवण होता है यहाँ से आपका पॉजिटिव आता है, और जो आपका क्या होता है यहाँ पे पानी होता है वो उसमें जो कण होते हैं निगेटिव चार्ज होता है। तो जैसे ही लवण मिलता है, पानी से मिलता है, तो जो पानी होता है प्यारे बच्चों धूल कण से मिला होता है, स्कंदन हो जाता है। स्कंदन का मतलब जो धूल कण है वो उदासीन होकर के तली पर बैठ जाते हैं और पानी आगे बह जाता है। और जब ये क्या होता है धीरे धीरे एकत्रित होते रहता है, मिट्टी जब एकत्रित हो जाती है तो आपका डेल्टा का निर्माण हो जाता है। ऐसे ही डेल्टा का निर्माण होता है, सिंपल, और कुछ नहीं। चलिए एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है, एक अपोहन और विद्युत अपोहन, ये दोनों टॉपिक महत्वपूर्ण है और पूरा आंसर के सहित मैं प्रोवाइड कर रहा हूं ताकि आप लोगों को डाउट ना हो। बाद में आप गाली न दो कि सर आपने जो दिया उसमें कुछ समझ में नहीं आया, तो मैं आंसर भी दे रहा हूं भाई, आपके सिलेबस का टॉपिक है, आप पढ़ के जाओ। ये गारंटी तो मैं नहीं कह सकता कि भैया यही पेपर में आया, क्योंकि पेपर बनाने वाला मैं नहीं होता, समझ लो, मेरा सीधा सिद्धांत होता है। अपोहन देखो थोड़ा सा, फिर विद्युत अपोहन देखेंगे। इसको डायग्राम के माध्यम से समझो क्या होता है प्यारे बच्चों। अपोहन का मतलब क्या होता है, एक प्रकार से जो आपका कोलाइडी विलयन होता है इसमें अशुद्धियों को अलग करना चाहते हैं। क्या करते हैं, अलग करना चाहते हैं। जैसे जो भी हम कोलाइडी विलयन होता है, देखो ये एक छोटा सा बैग दिख रहा है, इस बैग को हम किसी विलायक में क्या करके डुबा कर रखते हैं ताकि इसकी अशुद्धियां कहाँ हो जाए, बाहर हो जाए। देखो जरा थोड़ा समझो, यहां पर आपका देके रखा है बच्चों एक बैग है छोटा सा, इस बैग में हम क्या रखते हैं, सॉल रखते हैं। सॉल मतलब जिसमें से हमको अशुद्धियां अलग करना होता है, कोलाइडी विलयन, कोलाइडी विलयन को हम इस पे रखते हैं। तो इसमें होता है क्या प्यारे बच्चों, जिस भी विलयन का हम अशुद्धि अलग करना चाहते हैं उसको एक मतलब एक पॉकेट या थैला पे रखते हैं जो कि अर्धपारगम झिल्ली होता है, जंतु झिल्ली जिसे चर्म पत्र की थैली भी कह सकते हैं। इसमें कोलाइडी साल का, साल भर करके रख देते हैं। अब इसको एक बीकर में डुबाते हैं, ये बीकर होता है, बीकर में भरा होता है विलायक। तो इसमें होता क्या है प्यारे बच्चों, विसरण की क्रिया के फलस्वरूप इसके जो अंदर का अशुद्धि है वो जाकर के पानी में मिल जाता है और पानी के साथ निकल जाता है। जैसे यहाँ से विलायक डालते जाते हैं और बाहर निकलता जाता है, तो जब विलायक यहाँ से जैसे पानी है निकलता जाएगा, इसके कण बाहर निकलते जाएंगे और ये शुद्ध हो जाता है। बिल्कुल सिंपल और कुछ नहीं है प्यारे बच्चों, सिंपल है। कुल मिलाकर जो अपोहन होता है एक प्रकार से कुलाडी साल के अशुद्धियों को दूर करने का एक विधि होता है, जिसमें पारगम झिल्ली होता है। पारगम झिल्ली, अर्धपारगम नहीं, पारगम झिल्ली। पारगम झिल्ली में विसरण होता है, अर्धपारगम झिल्ली में परासरण होता है। ओके चलो, साल से आयनों या विद्युत अणुओं की अशुद्धियों का पारगम झिल्ली से विसरण द्वारा अलग करने का प्रक्रम को हम अपोहन कहते हैं। इस क्रिया के लिए प्रयुक्त उपकरण को अपोहन, अपोहक कहते हैं। जंतु झिल्ली अथवा चर्म पत्र की एक थैली में कोलाइडी साल डालकर एक बीकर में लटका देते हैं। इसमें जल को लगातार प्रवाहित करते रहते हैं। मतलब एक जंतु झिल्ली होती है, चर्मपत्र की थैली होती है जो पारगम्य झिल्ली के समान काम करती है, उसमें हम सॉल्ट डाल देते हैं और एक बीकर में लटका देते हैं और जल को लगातार प्रवाहित करते हैं, जिससे कोलाइड में उपस्थित वैद्युत अपघटन विसरित होकर के बाहर निकल जाते हैं और ठंडे जल में अपोहन की क्रिया अत्यंत मंद हो जाती है। यदि इस क्रिया के लिए गर्म जल का प्रयोग किया जाए तो क्रिया गति तीव्र हो जाती है, जिसे गर्म अपोहन कहते हैं। अरे यार, दुनिया भर की बातें नहीं, मैं क्या कह रहा हूँ, जिस सवाल से हमको अशुद्धियां अलग करना होता है उसे एक जंतु झिल्ली या चर्म पत्र की थैली में रख देते हैं, जो कि एक विसरण, इसमें विसरण की क्रिया होती है, और इसे एक बीकर में लटका देते हैं जिसमें विलायक पानी भरा रहता है या पानी प्रवाहित होता रहता है। जैसे हम पानी प्रवाहित करते हैं तो इसके अशुद्धियां बाहर हो जाती है और सॉल्व शुद्ध हो जाता है, सिंपल, और कुछ भी नहीं। आप स्क्रीनशॉट भी ले लो भाई, आप बिल्कुल चिंता ना करो, प्रश्न के साथ उत्तर भी यहाँ पे मैं प्रोवाइड कर दे रहा हूँ, ताकि आप लोग भैया बाद में ये ना कहो कि सर आंसर कहाँ से ढूंढे। हालांकि इन पर ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखे हैं, लेकिन फिर भी आप लोग देखो। विद्युत अपोहन एक दूसरा मेथड है, बस सिंपल यहाँ पे क्या होता है प्यारे बच्चों, यहाँ पर हम बाह्य माध्यम से प्लस माइनस कैथोड एनोड का यहाँ पर है ना, ताकि ये आकर्षित करे, ताकि ये विपरीत आयन वाले अशुद्धियों को क्या करे, आकर्षित करे। इसलिए यहाँ पर हम एक कैथोड लगा देते हैं जो निगेटिव होता है पॉजिटिव चीज को आकर्षित करेगा, एनोड होता है जो प्लस होता है वो निगेटिव चीज को आकर्षित करेगा, अपोजिट होता है ना, ये चीज है। देखो यहाँ पर जरा, इस विधि का प्रयोग विद्युत अपघट्टों की शुद्धियों को दूर करने के लिए करते हैं। अपोहन में भी हम विद्युत अपघट के शुद्धियों को दूर करने के लिए प्रयोग करते थे और विद्युत अपोहन में भी प्यारे बच्चों शुद्धियों को दूर करने के लिए करते हैं। इसमें करते हैं क्या कि दो विपरीत आवेश वाले इलेक्ट्रोड के अनुसार लगाकर विद्युत धारा प्रवाहित करने से विद्युत अपघटों के आयन विपरीत आवेश वाले इलेक्ट्रोड की ओर तेजी से गति करते हैं और विद्युत अपघट जैसे शक्कर है, यूरिया के लिए यह विधि उपयुक्त नहीं होता। मनुष्य के शरीर में गुर्दा एक प्राकृतिक अपोहक की भांति व्यवहार करता है। जब रक्त का कोलाइडी विलयन इसमें से गुजरता है तो रक्त में उपस्थित यूरिया एवं अन्य विषैले पदार्थ मूत्र के साथ बाहर निकल जाते हैं। विद्युत अपोहन की बात कर रहे हैं, विद्युत अपोहन में यह घटना होती है। समझ में आया? विद्युत अपोहन में सिर्फ ये होता है कि बाह्य माध्यम से एक चार्ज लगा देते हैं कैथोड और एनोड, जिसके माध्यम से अशुद्धियों को दूर करता है। तो ये इतने टॉपिक काफी महत्वपूर्ण है, एक भी टॉपिक आपको मिस नहीं करना, जितना मैं करा रहा हूं एक भी टॉपिक मिस नहीं करना है। चैप्टर फाइव का सारा का सारा क्वेश्चन प्यारे बच्चों, ये डायग्राम है आपका, डायग्राम आप बना लो, डायग्राम आप बना लो, क्योंकि डायग्राम से ही नंबर मिलते हैं। यदि आप डायग्राम सही नहीं बनाएंगे तो डायग्राम के नंबर कटेंगे, इसलिए आप लोगों को डायग्राम बहुत जरूरी भाई, डायग्राम आप अच्छे तरीके से बनाओ। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपके लिए, पेप्टीकरण की क्रिया सचित्र समझाना। पेप्टीकरण है क्या प्यारे बच्चों कि इस विधि में जिस पदार्थ का कोलाइडी विलयन बनाना है, पेप्टीकरण एक प्रकार से कोलाइडी विलयन बनाने की मेथड है। मैं यहां पर समझा दूं, ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, ये मत कहना कि सर क्वेश्चन कहां से मिले, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है जितने भी करा रहा हूं। तो इस विधि में जिस पदार्थ का कोलाइडी विलयन बनाना होता है उसका ताजा अवक्षेप लेते हैं और इस अवक्षेप में एक अन्य उपयुक्त अभिकर्मक मिलाते हैं जो पेप्टीकारक कहलाता है। मतलब जैसे हमें दो पदार्थों को मिलाकर एक कोलाइडी विलयन बनाना होता है और उसमें तेजी गति से कोलाइडी विलयन बने, इसलिए इसमें अभिकर्मक मिलाते हैं जिसे पेप्टीकारक कहते हैं। ये पेप्टीकारक बहुधा समान आयन वाले, यहाँ पे बहुआ नहीं है भाई, बहुधा समान आयन वाले विद्युत अपघट्य का तनु विलयन होता है जिससे पेप्टीकरण स्कंदन के विपरीत की क्रिया होती है। पेप्टीकरण कुल मिलाकर प्यारे बच्चों ये एक चीज है कि कोलाइडी विलयन बनाने की एक विधि है।
कोलाइडी विलयन बनाने की एक विधि है, सिंपल है। पेप्टीकरण पर टिप्पणी आता है, ठीक है। जैसे एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड के ताजे अवक्षेप के कुछ तनु एचसीएल विलय जल के साथ उबालने पर AlOH का होल थ्राइस का कोलाइडी विलयन प्राप्त हो जाता है, ठीक है। जब ताजे किसी अवक्षेपित पदार्थ में विद्युत अपघट मिलाते हैं तो अवक्षेप के कण विद्युत अपघट के किसी एक आयन को वर्णात्मक अधिशोषण करके स्थिर विद्युतीय प्रतिकर्षण के कारण कोलाइडी अवस्था में चले जाते हैं। इसे फेरिक हाइड्रोक्साइड के अवक्षेप में विद्युत अपघट फेरिक क्लोराइड मिलाने पर प्राप्त फेरिक हाइड्रोक्साइड सॉल्ट से समझा सकते हैं। यानी पेप्टीकरण है क्या? कोलाइडी विलयन बनाने की विधि है। इसमें क्या करते हैं, जिस पदार्थ का कोलाइडी विलयन बनाता है, बनाया जाता है, उसका ता, ताजा अवक्षेप लेते हैं और इसमें उपयुक्त अभिकर्मक मिलाते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, पेप्टीकारक कहते हैं। और यह जो प्रक्रिया जो इसमें प्रक्रिया होती है उसे पेप्टीकरण कहते हैं। जिस भी पदार्थ का कोलाइडी विलयन बनाना होता है उसमें ताजा अवक्षेप लेकर उसमें उपयुक्त अभिकारक मिलाते हैं, अभिकर्मक मिलाते हैं, तो एक कोलाइडी विलयन बनता है जिसकी क्रियाविधि को हम पेप्टीकरण कहते हैं। एक भी क्वेश्चन मिस मत करना, सभी प्रश्नों को तैयार कर लेना। आज के लिए इतना ही, और ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।